नमस्कार दोस्तों मैंने हाँ मेरे यूटूब चैनल टेके जुकेशन विद नेहा में आप सभी का स्वागत है आज हम CPU के अंदर जो SMPS लगा होता है जो CPU का पावर हाउस होता है उसके बारे में पढ़ेंगे इसको हमको विदाउट मदर बोर्ड विदाउट CPU हमको कैसे चेक क करना है ये आज हम सीःगे कि बीना कभी-कभी एक हमारा CPU बंद हो जाता है तो कभी-कभी ये होता है किsky बालम होता है श.mpz में होता है तो हम को SMPS को अगर चैक करना है बिना CPU के तो हम कैसे इसको चैक कर सकते है तो पहले हम यह SMPS हमारे सामने रखा हुआ तो यहां पर दो न्यूज़ करते हैं यह जोंड़ साम यह चैनल करते हैं alegg अलग पार्ट में पावर देने के लिए जोड़ा जाता है यह जो cable दिख रहा है जिसमें बहुत सारे पीन है इसको हम motherboard से connect करते हैं इसको motherboard से connect करने के बाद ही motherboard में power जाता है और यह जो सब यह बाकी के चोटे चोटे connector है इंको सब अनिय जो डिवाइस है connectivity करते हैं जैसे कि floppy disk, hard disk, cd drive यह सब को अगर हमको power देना हैं तो इन सारे connector स हम इसको कनेक करके पावर देते हैं चुकि यह SMPS स्विच मोड पावर सप्लाइस का फूल पॉम है यह इसको CPU का पावर हाउस बोला जाता है इसी के तुरू करेंट इंपुट होता है और हमारे CPU के अन्य पार्ट में जो करेंट जाता है तो आप इसको हमको टेस्ट करना है इसको टेस्ट करने के लिए आपको कुछ इस तरीके के वायर जो भी आपके पास अविलेबल हो वो आप यूज कर सकते हैं जो आप असानी से अविलेबल कर सकते इस तरह के jumper wire तो यह कुछ नहीं यहां पर एक green wire आपको दिख रहा है इसको बोलते है as we stand by और यह जो जो जितने भी black wire है यह सब जितने भी black wire आपको दिख रहे हैं यह होता है इसको ब्लेक वायर को क्या करना है हम क्या करेंगे पहले इसको एक green wire से जोड़ेंगे और black wire दोनों को क्या करेंगे sort करेंगे इस तरीके से मैंने इसको लगा दिया है अब हम SMPS में मैंने SMPS को power cable से connect कर दिया है अब हम देख रहे हैं कि इसका fan जो है वो चालू हो गया मतलब यह SMPS सही है हमारा अगर इसका fan अगर आन नहीं होता तो इसका fan जो है वो अनने हो तो इसने असान जो टेक्निक है इसका यूज करके हम SMPS को चेक कर सकते हैं तो इस तरह के वीडियो के लिए दोस्तों मेरे साथ बने रही है मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो दोस्तों के सांथ Share जरूर कीजिए Like जरूर कीजिए और ऐसे ही आगे के वीडियो के लिए दोस्तों मेरे चैणल को subscribe कीजिए, bell icon को press कीजिए Thank you गैs